आज़े हैं आज़े हैं दिस इस और वोस्त प्रचित पंगाल होप करता हूँ आप सब खुश होंगे और हेल्दी होंगे आज का जो व्लोग है वो आप सब की डिमांड पर आया है आज के व्लोग में मैं थोर की सारी पूरी दिन की डाइट दिखाऊंगा मैं उसको कितनी मील देता हूं और उसको क्या क्या देता हूं खाने में तो आप वीडियो देखो आगे कि उसमें क्या क्या चिज्जे मैं उसको खिलाता हूं और एक और इंपोर्टेंट बात कि जो मेरे दोस्त सारे कमेंट कर रहे हैं आप सब कमेंट कर रहे हो कि थोर का प्राइस क्या है थोर क उदर से नहीं उठाते डॉग तो उनके पास अपने खुद की जो फीमेल है वो उनकी बच्चे साल करते हैं तो सुमित भाई है उसका जो उसकी फीमेल है उसके बच्चे सारे सोल्ड आउट हो चुके हैं जब और बच्चे आएंगे तो मैं आपको अपडेट कर दूँ है व्ल जल्दी से जल्दी 50 के सब्सक्राइबर करें ताकि अपने एक नया सप्राइज आना है पिछले व्लोग में भी मैंने हिंट दिया था तो जिस जिसको वह समझ आ गया हो हिंट तो बताना मेरेको पिछले व्लोग का भी मैं लिंक आई बटन में दे दूँगा तो थो थो जो म थो जो तो थो थे पर अब मैंने इसनकि कर दी आएए एक तो इसमेन हो लांग है इसमें य्लो पार्ट और इसका वाइट पार्ट पूरा है और जो दो एग और हो रहे हैं वो उतमें सिस वाइट वाइट पार्ट है जो यलो पर्टो तेना उसमें कोनेश् insbesondere होते हैं और ज्यादा ज्रुर नहोंते ही इतना जग्म्राइण और यह वाइपार यह प्रोटीन है pert प्रोटीन इसको अच्छा लगता भी है इसको जरूरी भी है और यह रोइल कैनन इसे फॉट मोट ने सोगा फाइव इसके बाद यह ऐसे हो गया है तो मोल्णिंग डाइट फॉर की यह है अभी आग याग यह मैं इसको त्यार करता हूँ इसको खिलाते हो भी दिखांगा ऐसा चाहेगा कितना पसंदाइस कोई है थार आजो अधोर बाहर दखता उंदर में चलागा अब तो भी ना बोले बैठने लए जाता है तली थार जो है चलो रूप जाओ थोड़े एक सेगेंट एक सेगेंट यह लाइए आप देख सकते हैं कितना पसंद है इसको यह और मैंने पिछली वीडियो में बताया था इसको ऐसे यह इसके फीड में ऐसे करते रहो ताकि आगे बढ़ा ओके इसको यह आपने करी लोग देखें ना वो जैसे वो अपने खारने के पास भी नहीं आने देते तो वैसा ना हो इसलिए अभी से इसको आदर डाल दो ताकि बाद में यह ऐसे गुराए ना आपको उपर अटेक करें जब आप इसको फीड दो यह इसका खाना ले ओ आगे से देखो मेरे इसका के है मेरे उंगलिया तो थोर की मोर्निंग डाइट यही है अब इसके बाद इसको मील मिलेगी बारा बजे बारा बजे क्या मिलेगी वो आप आगे वीडियो में देखो कि तो अब फोर की सेकिंड मील का टाइम हो चुका है तो चलो मैं बनता हूँ थोर को हम सेकिंड मील में क्या देटा हूं 12श में बारा से एग बजे के बीच में मैं इसको देता हूँ जैसे यह एक कंटोरी दई कばी जैसे आज मैंने इस दई के अंदर राइस डाले वाई करके तो यह है मील सेगेंड थौर की थौर आजो दही बहुत अच्छी होती है डोक्स के लिए बहुत बढ़िया ग्रोथ देगी और यह अंदर इसको ठंडग भी देगी तो अच्छा है सारे यह फिनिश कर देगा अभी यह फिनिश करके फिर मैं आप से मिलता हूं और फिर इ नने शाम को चार बती से पाच बजे के बीच में मैं स्नैक्स देदेता हूं जैसे कभी मैं उसको रोयल गणन देदा हूं मतलब हाफ baixo जादा नहीं या फिर कभी-कभी me pik Commander व तो यह चीज मैंनी सूट करी थी मैंने थोड़ा सा रोल गार्म दीया कर उसको पर वो क्लिप सई बिदेनर में जादर रोगनन दे रहा है तो इसका टेस्ट बना रहे है बस थोड़ा से खाल एक आए अब जो चिकन में जो बॉल हो रहे है इसका जो वोटर है वो उस वोटर से फिर इसमें डाल दू हमें और फिर ये अब्सोर्ब कर लेगा वो वोटर को और कुछ भी वेस्ट में होगा जैसे अभी बॉल होगा चिकन तो एक सूप की तरह लिक्विड इच्छे रह जाए तो वह सूप इसमें खाम आजाएगा इसको कर देखते हैं और सॉरी फॉल इसमें पर शिफ्ट हो रही है फिर्स्ट फ्लोर के वो थोर गा चिकन चेक करते हैं कि बॉल हो चुग ह यह चोटी-छोटी पीस करते हैं मैंने दो एक हैं एक वाइट और एक होल है और यह थोड़ा सॉपा एचाता निए यह इसके और हमें इसकी मेडिसेन नो डाल जिता है त्यार हो गया है इसके अंदर चिकन है और थोड़े से बिल्कुल थोड़े से रोइल केने ने और एक ए तो इसी के साथ वीडियो की एंडिंग होती है आप सबको कैसे लगी वीडियो कमेंट सेक्षिन में जरूर बताना और वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें थैंक यू वेरे मेंच